गुजरात में शरतपुर्णीमा का उत्सव भी उत्साहक के साथ मनाया जाता है। गर्बा की रंगत में भी गर्बा प्रेमी उत्साहक के साथ जुड़े। जाड़ जड है की रंगत में भी तूमया जड़े। टीर्ण जर्ण तूमया जाड़ेई। हम इनikt के आए है और मेरा है और सब मेरे के घंग के चेति के नहुड जर सब्सक्रहें जर सबस्यों को यह रधान उर उर मेरा बमय büyड़ प्रे भी जर शर Нः तकमक्षन कि नुखे को जिए रहा है जाए जनके जिए बाताई। श्रक्श्विणे कूलनों फालितुसरा गहां। बढ़े नहीं सकता खाली बताई सक्या जे गरबारूपी बढ़े फडिया युवक बंडर द्वारा शरत्मास सव छेलत महां अर्सों दिया वेज बुशा साधे रुचावामा आवेजे अने आज रिटे मनो रंजन साधे लोगो राश्राव भुकरहार हमे जाईया गाडी लोगो संकर बगवान बनिया जे लेडिस बनिया जे गना बदा ना चोकरह राम सिता बनिया जे गना बदा वेज बुशा बनिया को यादी वासे बनियू जे बनियू जे बंद्रसी बनियू अमारे चल्णा बेया मैनाधी मैनाध होई जानी पाजण गुश्रात का प्रसिद तिर्थ धाम अमबाजी देश विदेश में शक्ती पीट के रूप में प्रसिद है यहां शरत्पुनिमा के मौके पर माता जी की दर्शन के लिए भक्तो का हुजूम उमड़ पड़ा माता जी के पट खोल कर दूद पोहे का भोग लगाया गया और कपूर आरती की गई चांद की शीतल चांदनी में तयार किये गए दूद पोहा के प्रसाद को लेने के लिए बड़ी संख्या में भक्तों ने कतार लगाई शरत पूर्णी मा को काजोगरी पूर्णम के रूप में भी जाना जाता है और इस दिवस पर शीतल चांदनी में तयार किये गए पोहा को ओशत की रूप में लिया जाता है इस दूद पोहे का प्रसाद गरहन करने से शरीर से नेगिटिव उर्जा और बिमारियां दूर होती है ऐसी मानिता है ऐसे में अमबा जी में मा अमबा को लगाए गए भोग को लेने के लिए हजारों की संख्या में भाविक भक्त उमड पड़े यात्राधाम अमबाजी में हर पूनम पर भक्तों का हुजूम देखने मिलता है जो शरत पूर्णीमा पर करीब करीब दुगना देखा गया बुधवार रात मुंबाई के वरली में आयोजित फैमिना मस इंडिया 2024 का ग्रांड फिनाले एक अधभूत और स्टार स्टडेड इवेंट रहा सवसर ने वहारत की सबसे प्रतिस्टित सौंदर्य प्रत्योगिता की साथवी वर्षकार्ट को धुम धाम से मनाया इस भाविय समारोह में मध्यपदेश की निकिता पूरवाल को फैमिना मिस इंडिया वर्ड 2024 का ताज पहनाया गया अब आगामे मिस वर्ड कत्योगिता में वो भारत का प्रतिनिधित्व करेंगी सोल अक्टूबर की रात मुंबई में ये समारोह आयोचित किया गया जसमें पिछले साल की विजेता नंदीनी गुपता ने उन्हें ताज पहनाया जबकि बॉलिवूड एक्टरस निहा धूपिया ने उन्हें मिस इंडिया का सैशे पहनाया दादरा और नगर हवेली की रेखा पांडे को फैमिना मिस इंडिया ट्वेंटी ट्वेंटी फूर की फर्स्ट रनर अप का खिताब मिला जबकि गुजरात के बडोदरा की आयोची धोलकिया ने सेकेंड रनर अप का खिताब अपने नाम किया सभी विजेताओं को पूर्व प्रतियोगिता विनर नेहा धूपिया ने फूलो का गुलदस्ता दे कर समानित किया बडोदरा की आयोची धोलकिया बच्पन से ही काफी एक्टिव रही है और डांस से लेकर मौडलिंग तक उन्होंने कई शेतर में अपनी प्रतिभा को उचागर किया है इससे पहले आयोची दोहजार उन्नीस में मिस्टीन इंटरनाशनल का किताब भी चीच चुकी है फैमीना मिस इंडिया जैसी प्रतिस्ठित प्रतियोगिता में सेकेंड रनर सब बन कर आयोची दोहजार ने फिर एक बार बडोद्रा को विश्व स्तर पर गौरवानवित किया है चीक से साफ करो उपर उपर से नहीं BLDC मतलब बोरिंग लुकिंग इसको साफ करके क्या फाइदा इतनी बेज़ती स्विच टो आरार सिगनेचर डिजाइनर बीलडीसी फैंस जो बोरिंग लुकिंग नहीं वेरी स्टाइलिश लुकिंग है आरार सिगनेचर फैंस आपके काम की बात Every new year we take a new year resolution New year resolution का मतलब होता है upgrading your life which means upgrading your lifestyle and upgrading your living space and that is why the best choice is Trilogy by Kotiya Trilogy by Kotiya finest architecture, world class amenities and a great space to live come check it out भारत ले रहा है Electric अंगडाई क्यों न हम साथ चले साथ चले साथ बढ़े साथ बढ़े देश मेरे देश मेरे देश को ले जाए नई दिशा की और आपका जोई भारत का जोई भारत की नहाद्ड़े आपका ज rat भारत का जोई का दो नहाद्र हुआ है अ्रीजाश की चंगाल थे मेरे आपका जोईच़् घ्लोई ज 뭐 य्क्परolas range कर दो हमें लड़की पसंद है कुणली भी मिलती है काफी होट है कोने कोने में हवा नहीं कुश रही कोने कोने में रर सिग्निचर फैंस आपके काम की बात प्रेट यदिया प्रेट साथ अपार्मेंट अप्री प्रेट पर्पार्में मेर्शे के लिए लिए अपर्ट विए अजार। this is so amazing, so grand and so beautiful best वाता अपार्टमेंट्स निये शेका है, या तमने मड़ा शे वक्तू बापनी so now I'll see you in the living room, let's go this is amazing, right? कोच्याद पलेदियम, 3 BHK लार्ज अपार्टमेंट्स नियर अर्थ इंफिनिटी इन भाईली, don't forget to visit कोच्याद अपार्टमेंट्स नियर अपार्टमेंट्स गुजरात के बरोदरा जिला के सावली में चोरो की दहशत बढ़ती जारी है सावली के जशोदा नगर सोसाइटी में एक मकान में और मेन रोड़ पर स्थित अतूल बैकरी में चोरो द्वारा चोरो की वारदात को बिती रात अंजाम दिया गया था वहीं सावली हालोड रोड पर अक्षा सोसाइटी में सावली जानने वाले एक युवक को रोग कर कुछ अग्यात शक्षों ने धमकी दे कर उसे लूटने की कोशिश की इस युवक ने समुचा मामला पुलीस समक्ष उजागर करते हुए कानूनी करवाही की माग की है वड़ोद्रा के नवायाड इलाके में पिछले तीन महिनों से डामर जैसे काले पानी की आपूरती हो रही है जिस पर कोई करवाही नहीं होने से आखिरकार कॉंग्रेस की नगर सिविका को धरने पर वैतना पड़ा है कहने को तो गुजरात का वड़ोद्रा शहर एक महानगर और स्मार्ट सिटी भी है लेकिन स्मार्ट सिटी में कई इलाकों में अभी भी दुशित पानी की आपूरती की खबरे सामने आती ही रहती है वड़ोद्रा के नवायाड इलाके में पिछले तीन महिनों से कई सोसाइटी में काले पानी की आपूरती हो रही है इस मामले बार बार शिकायत करने पर गड़े खोद कर कारिवाही की कोशिश की जाती है लेकिन कोई ठोस निवारण नहीं लाने की वज़े से लोगों को गंदा पानी पीने के लिए मजबूर है ऐसे में स्थानिय नगर सेवक पुष्पा वाघिला ने धरने पर बैठ कर वड़ोद्रा महानगर पालिका के खिलाफ मोर्चा खोलते हुए दूशित पानी की समस्या को सुलजाने की मांग की है यहां के स्थानी निवासी पिछले पानी की बज़े से परेशान है और बिमार ही पड़ रहे हैं यह नवायर जेवे नगर और रसुल जी की चाल और बठा सब में पुरा गंदा पानी छे बज़े आता है कोई-कोई लोग आते हैं सेंपल लेने कौन आते हैं पता नहीं चलता है हर जगे पे हर दिन तिन चार ब कोंगरस की नगर सिवक पुष्पा वाखिला ने यहां धरना देते हुए वड़ौप्रमहानगरपाली का के अधिकारियों को आड़े हाथ हो लेते हुए इस सबस्या की निवा रणकी मांग की है पबलीक की तोड़ी घलती है वातेश्ट कर देंजेश्ट लहीं और हम यहां बेटेशं तीन मैंने हो गए तीन माइने हो गए और आप देख लो कई कई पर जगा पर 8 से 10 जगा पर खड़ा खोटके रखा है वह खड़ा खोटके रखा है मैं बता सकती हूँ कि यह पॉइंट भी उन्होंने रखा है पानी गंदा आता है और पॉइंट रखा है प्रेसर पॉइंट रखा है अरे भाई पानी तो गंदा आता है पानी क्लीन करने की बात बोलते है पानी का प्रेसर की बात नहीं है तो आप प्रेसर पॉइंट रखके चले गए एक मैना हो गया अभी यही होल में से पानी कि मुझे बोलेंगे तो मैं क्या करूँ तो मैं आखीर में दढ़ने पर एक तीन माहिने होगाई अभी दीवाली का सबसे बड़ा त्योहर में आप पानी नहीं सकते तो हम क्या करें इसी जगा पर धाड़े पर बेटी हूँ जहां ड्रेनेट लीक है जहां पानी लीक है बिल्लिंग बना दी बिल्लिंग को पर्मीशन किस ने दी हमने तो नहीं बोला था कि आप यहां से बिल्लिंग वाले का है तो तो तोड़ दो और वहां पानी क्लीन करो सबको पानी तो चाहिए कि नहीं चाहिए, says, बीदिक काईबे सर है, की गेर काईबे सरे मेरे बाद नहीं है, मेरी बाद पानी लोगों को पूड़ाइबर, पनी इसकी वज़े से लोग काम नहीं कर रहे है, वोग बोलते है कि अगर दी है तो किसने दी है उनको बूलाओ नहीं दी है तो तोड़वा दो हमको दो पानिक लिंच चाहिए